हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। फ्रेंड्स देखिए, आज मैं आपको ये डिज़ाइन डालना बताऊंगी। इस डिज़ाइन को हम कैसे डाल सकते हैं और इस डिज़ाइन को हम किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। और इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमने क्या करना है, पहले बॉर्डर बुन लेंगे, फिर ज़ीरो के पास जो बीच में दो नीडल है, ज़ीरो के दोनों तरफ दो दो नीडल हमने आगे कर लेनी है, पीछे हमने चार नीडल पीछे रख लेंगे और दो नीडल आगे। इसी तरह से हमने नीडल सेलेक्ट कर लेनी है। फिर हम क्या करेंगे, जो नीडल आगे की है उनको हमने दोनों तरफ से एक एक फंदा निकाला और दोनों तरफ लेफ़्ट साइड भी और राइट साइड की तरफ भी हमने एक एक फंदा डबल कर लेना है। और इसमें हमारे दो फंदे खाली हो जाएंगे, दो नीडल हमारी खाली हो जाएगी। बीच में हमारे जो चार फंदे हैं उसके दोनों तरफ हमने एक एक फंदा नीडल में डालते हुए जाना है। ये दो नीडल जो हमने आगे की है इनको हमने खाली कर लेना है। दोनों तरफ हमने लेफ़्ट साइड भी और राइट साइड की तरफ भी हमने दो दो फंदे नीडल में कर लिए। अब हम क्या करेंगे, पहले राइट साइड की नीडल हमने आगे करनी है। दो नीडल हमारी बीच में खाली हुई है तो इसमें से हमने एक एक नीडल आगे कर लेनी है। राइट साइड की नीडल जो है हमने आगे कर लेनी है और वन रो लगाएंगे और एक नीडल हमने पीछे ही रखनी है। फिर हमने क्या करना है, ये वन रो लग हो लग गई हमारी। अब हमने सारी नीडल आगे कर लेनी है और एक और रो लगा लेंगे। ये हमारी टू रो हो गई कंप्लीट। अब हमने क्या करना है, हमारी यहाँ देखिए जाली आ गई। अब ये हमारी यहाँ डबल जाली आ रही है तो इसको हमने नीचे से फंदे को उठाया और इस नीडल में डाल दिया और दोनों तरफ से हमने एक एक फंदा दोनों तरफ से लेना है और इन दो नीडल को जो हमने आगे किया था उन्हीं में हमने दोनों तरफ से एक एक फंदा लिया और दोनों तरफ हमने एक एक जाली डालनी है। ये देखिए दोनों तरफ से हमने बीच वाली जो दो नीडल है इसी में हमने ये जाली डालनी है दोनों तरफ़ से और नीचे से पहले हम फंदा उठाएँगे ताकि हमारी ये जाली जो है ये साफ़ दिखाई दे और बीच वाले जो दो फंदे हैं इसमें हमने दो डबल डबल फंदे करने हैं दोनों तरफ़ से, राइट साइड की नीडल से भी और लेफ़्ट साइड की नीडल से भी हमने दोनों तरफ़ से एक एक फंदा उठाना है। दोनों तरफ़ हमारी जाली आ जाएगी और बीच में हमारे ये डबल फंदे हो जाएँगे दो दो दोनों तरफ़ से। और इस जो नीडल हमने खाली की है वो सारी हमने आगे कर लेनी है और टू रो लगा लेंगे, वन और टू। टू रो हमारी ये कंप्लीट हो गई। अब हमने क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ हमारे चार फंदे थे, ये जो बड़ी जाली हमने डाली है दो फंदों की, इसके साथ ही हमारे चार फंदे, तो ये ऊपर वाले दो फंदे हमने आगे करने हैं। देखिए नीचे भी यहाँ यहाँ चार फंदे की थे तो इसके दो फंदे हमने बीच में से लेने हैं। ये देखिए जहाँ हमारी ये बड़ी जाली डाली है हमने दो फंदों की जो है, इसके ये हमारे चार फंदों के बीच में दो फंदे हमने खाली करने हैं दोनों तरफ, राइट साइड की तरफ भी और लेफ़्ट साइड की तरफ भी हमने एक एक फंदा दोनों नीडल में डालते हुए जाना है। और यहाँ हमारी एक बड़ी जाली आएगी। और एक एक नीडल हमने राइट साइड की आगे कर लेनी है और सारी नीडल आगे कर लेंगे और एक एक नीडल हमने दो, दोनों में से एक एक नीडल पीछे रखनी है। फिर हमने दोबारा एक रो लगाने के बाद ये सारी नीडल आगे कर लेनी है और यहाँ एक हमारी जाली आ जाएगी और इस जाली को हमने नीचे से एक फंदा जो हमारी ये डबल जाली दिखाई देगी इसको हमने ऊपर नीडल में डाल देना है। फिर हम क्या करेंगे, दोनों तरफ से जो नीडल हमने अभी खाली की थी उन्हीं नीडल में हमने दोनों तरफ से एक एक फंदा उठाना है और इसमें हमारे डबल फंदे हो जाएंगे। और दोनों तरफ हमारी एक एक जाली और आ जाएगी।
और सारी नीडल हम आगे कर लेंगे और टू रो लगाएँगे। फिर हमने अब बड़ी जाली डालनी है तो हमने चार फंदों के बीच में जो ये देखिए दो फंदे दिख रहे, ये हमने आगे करने। यहाँ भी हमारे चार फंदे थे, इसके ऊपर हमने दो फंदे लेने हैं। ये देखिए, और इस डिज़ाइन को आप आसानी से डाल सकते हैं, बहुत आसान है ये डिज़ाइन डालना। दोनों तरफ हमने एक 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 फंदा डालते हुए जाना और नीडल जो है एक हमने राइट साइड की आगे ले लेनी है। पहले हमारे एक नीडल आगे होएगी, फिर सेकंड रो में हमने दूसरी नीडल आगे करनी है। इसी तरह से हमने ये डिज़ाइन डालते हुए जाना है और नीडल आगे कर लेंगे, एक एक नीडल हमारी पीछे ही रहेगी और एक रो लगा लें। फिर दूसरी बार हमने ये सारी नीडल आगे कर लेनी है जो हमारी नीडल पीछे थी, और ये टू रो हो गई। अब हमने नीचे से ये फंदा उठाना है और इस नीडल में डाल देना है। जो लास्ट वाली नीडल हमने आगे की थी उसी नीडल में हमने ये फंदा उठाना है और नीडल में डाल देना है और फिर इसी तरह से हमने ये डिज़ाइन डालते हुए जाना है। अब मैं थोड़ा सा और जा बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से ये डिज़ाइन आएगा। देखिए फ्रेंड्स, इतना मैंने ये बुन लिया है और इस डिज़ाइन को आप बड़ी आसानी से डाल सकते हैं। और यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू.